हेलो फ्रेंड्स कैसे आप मैं हूँ रविंदर और करते हैं स्टार्ट लेसन नमबर 9 ऑफ स्टेमल आज बात करेंगे कोमेंट्स के ऊपर स्टेमल कोमेंट्स क्या होते हैं कैसे लिखते हैं फॉर्म्स और उसके जैसा कि आपने देखा होगा फ्रेंड्स बच्पन से लेके और अभी तक भी हम फॉर्म फिल करते आ हैं आप सेक्रीन के उपर देह रहे हैं फॉर्म इन्पूर्ट सेलेक्ट और अर टेक्स्ट एरिया और भी काफी सारे टैग्स हैं आइये उनके बारे में बात करते हैं और कुछित करते हैं तो फ्रेंड्स आगे हम पॉरस आप स्कीरिन पे देखें कोई नहीं का इस खब फिर भी जब मेशा कोडिंग करते हैं तो कोडिंग में में आप पुछ ब्लॉक कास बनाते हैं कुछ आप फंक्षन लिखतें को चाप फ्क लाशा से लिखते हैं तो वो हमें पता लगता है जो कुमेंट्स की हल्प से तो फ्रेंट्स मैं रेक्मेंट करूंगा कि आप जब भी कोडिंग करें कुमेंट्स का बहुत ध्यान रखें, इंडैट्निक का बहुत ध्यान रखें स्पेसिंग का बहुत ध्यान रखें कि ये बहुत ही अच्छा रूल प्ले करता है कि आपकी कोडंग को निखारने में निए कोडंग बीटर बनाने मे क्वालटी कोड की बनाई रखने में कोड्沃 रॉलटिस से पता लगता है कि आप कैसे टुबय है। तो html में कमेंटिंग कैसे करते हैं वो इस तरह की से करते हैं friends आपको लिखना होता है greater than का sign fill explanation और दो आप dash लिखते हैं तो जो पहले दो dash होते हैं इनका मतलब है कि start comment और जो last के दो dashes होते हैं और less than का sign होता है उसका मतलब होता है end तो मानलो यहां पर मैं कुछ header लिख रहा हूं या header का कोई block बना रहा हूं है तो मैं उसे कुछ इस तरह के से लिख दूँगा header जी टेफ टैग मैंने उपन किया close किया और मानलो यहां पर अंदर मेरे पास काफी सारी HTML है header के लिए तो यह मेरा header tag था तो मैं कुछ इस तरह के से भी लिख सकता हूं header start और इसे मैं लिखता हूं end तो इससे यह पता लग जाएगा कि मेरा header यहां start हुआ है और यहां complete हुआ है तो जो code read करेगा उसके लिए थोड़ा सा easy हो जाएगा कि यहां से section start है और यहां पर कतम है यह तो दो तीन लाइनें का code है बट जब thousand में हो जाती है लाइने तो रीट करना थोड़ा tough हो होता है developers के लिए तो मैं recommend करूंगा आप ऐसे approach फोलोग कीजिए इसके इलावा कभी हमारे पास ऐसे situation भी आती है कि आपने कोई section बनाया है पेज में काफी सारे section है हमारी page में और आपको चाहिए कि फिलाल अभी के पास मेरे पास इसके लिए कोई content नहीं है बट आपने एक interface इसके लिए बना दिया है मानूँ में चीज है कुछ content है बट अभी के लिए आपके पास real content नहीं है वहाँ पर place करने के लिए और आपको ये box hide करना है या हटाना है तो एक तो वे ये है कि आप इसको सीधा delete कर दो और हटा दो बट आप चाहते हो कि code मैं उसका backup यहीं पर रखूँ और वो जब मैं चाहूं से comment करूं और वो देख जाए तो उसके लिए भी आप एक comment का यूज ले सकते हो आपको करना क्या है आपको ये start करना है अब ये पूरे का पूरे comment होगे नीचे के blog भी comment होगे बट जैसे कि मैंने बताया ये होगे आपका start comment और जहां तक आपको comment रखना है वहाँ उसे place कर दो तो ये वाला blog हमारा comment होगे अब ये हमें दीखेगा निव तो ये था friends commenting html में इसी प्रकार css में इसका अलग सेंटेक्स है जावस्क्रिप में अलग सेंटेक्स है और अफिसारी जो language है उनमें अलग सेंटेक्स होता है दोस्तों तो बढ़ते हैं आगे जो सबसे पहला टैग है वह आपको लिखना होगा form क्योंकि एक parent टैग है जैसा आप ने मेरी जो लास्ट वीडियो थी टेवल के उपर उसमें भी जो टेवल टैग होता था वह एजे पेरेंट यूज़ होता था उसके अंदर टेवल हैड है टेवल फुट है टेवल बौडी है और जो भी टी आर है और टेवल डेटा टैग है तो उसी तरह हमरे पास form जो tag है वो parent है उसके भी काफी attributes है name एक common attribute है जो form में और उसके elements में भी यूज होता है तो अभी के लिए आप ये attribute और एक और attribute है id identifier यसे भी remind में रख लो ये भी common attribute है जो की हर tag और हर elements में हम use करते हैं उसके बाद अगर आपको लिखना है स्क्रीन पे कुछ टाइब करना है मान लो आपने अपने नाम टाइब करना है उसके लिए आप कौन सा टैक यूज करेंगे या कौन सा एलिमेंट यूज करेंगे फॉर्म का तो वो टैग है फ्रेंट इन्पुट और उसका कि आपके पास एक इन्पुट बॉक्स बन गया आप उसमें कुछ भी टाइब कर सकते हैं अब इसके मैं आपको कुछ एट्रिब्यूट बताना चाहूंगा जो फ्रेंट्स तक्रीबन सारे के सारे जो फॉर्म के ऐलिमेंट से उन्हें में कॉमन होते हैं तो आप अगर एक ऐ इन्हें में देंगा फ्रेंड्स जीजसा कि मैंनेटिन जीस में पटाको के एक फूल नेम的 या मैं इसे एक वाप व्रेंट्स कभी वैंड्यम के बीच में आपक्भी बीस पेस मत रख नर उसको हमेशा या तो फिर आप camel case बना के उसे ऐसे लिख सकते हो अगर आपको नहीं लिखना small में लिखना है तो आप इस space को occupy कर सकते हो underscore की help से या फिर hyphen की ठीक है friends तो आप इन दो तरीके से ये यूज़ कर सकते हो उसके बात है हमारे पाइडाइंटिफायर अडाइंटिफायर को भी आप सेम लिख सकते हो फुल आइफन नेम तो यह हमारे common होंगे इसके बाद हमारे पास title है फ्रेंट्स title टाइटल भी common attribute है हर टैक के लिए इसे भी मैंने शाहिद आपको काफी बार बताया है लांस की वीडियो में टाइटल एक टूल्टिर का काम करता है वो बता रहा है कि यह टैक्स बॉक्स किस लिए यूज़ हो रहा है इसके बाद एक ही और इंट्रेस्टिंग एट्रिबूट है प्लेस होल्डर जो हमें एक हाइलेट करता है अब यह हाइलेट कर रहा है को किस टेक्स बॉक्स में आपको लिखना आगे क्या है अगर यह लेवल इसमें लगाने रहा तो बो लेगा कि एंट्रेस्टिंग था नीव ठीक है इसके इलावा हमारे पास एक और एट्रिब्यूट है वो है मैक्स लेंथ मैक्स लेंथ क्या करता है अभी हम बात करते हैं मान लो मैंने इसको सेट कर दिया 5 अब आप इस टेक्स बॉक्स के अंदर 5 से ज्यादा क्रिक्टर टाइप नहीं कर सकते हैं काउंट करते हैं वैंड बी सी टी फाइफ आप लिख नहीं सकते हैं ठीक है इसके लावा हमारे पास एक साइज अट्रिब्यूट है ये भी एक तरह से विट्थ का काम करता है अगर मैं आप एक टू साइज दे दूं तो ये दो करेक्टर की विट्थ आपको पाई करता है तीस इसरा दिख रहा है वर बहुत ही कम तो ये यह काम करता है फिलाल के लिए मैं दोनों एक्ट्रिब्यूट्स को हटा देता हूं अगर्ण्स और इसके इलावा हमारे पास है एक रीड उनली अब रीड उनली में क्या है फ्रेंट्स आपको एक टेक्स बॉक्स दिख रहा है प्रॉड़ा सा फेड हो गया है इस डिसेबल का जो काम क्या है वह आपको बात की वीडियो में क्लियर हो जाएगा फ्रेंड्स शायद अभी कि बात प्रेंड़ नहीं पर थोड़ा बता दूँ यह क्या है डिसेबल जब हम मार्क कर देते हैं किसी भी फिल्ड को तो जब form आपका submit होता है तो इस form की value नहीं जाती है friends server पे तो value के लिए हमारे पास जिसम के मैं अपने नाम set कर रहा हूं तो मैंने set की as value ravinder sing ठीक है friends तो value का ये roll है आपको value predefined field होके आगे अगे अगर मैं इन दोनों attributes को delete मारता हूं तो आप इस value में addition भी एड़ कर सकते हैं महांसों मैंने कर दिया नेगी रविंदर नेगी यह मैं कर सकता हूए यह इनको remove भी कर सकता हूँ तो यह था friends इस text box या इस form के elements का work और आपको जो भी यह मैंने elements यह आपको रिमाइंड में रखने हैं टाइब नेम आईडी टाइटल प्लेस होल्डर रीड उनली डिसेबल्ड और वैल्यू वैल्यू सुरी मैंने लिखाई हुआ है वैल्यू मैक्स लेंथ 15 कर रहा हूं साइज इसको ही मैं 15 करते था हूं तो यह हो गए हमारे पास एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस तो यह डेट दस के दस एक्टिब्यूट आपको रिमाइंड में रखने जब भी आप इनपुट टाइप का कोई भी एलिमेंट यूज करते हैं दोस्तों हमारे पास इनपुट एक एक है फ्रेंट्स बट हमारे पास जो इसकी टाइपिंग है वो काफी तरह की है तो आपको टैट तो एक याद रखना है पर उसकी टाइप याद रखनी है आगे की वीडियोस में भी काफी सारा क्लियर करेंगे टाइपिंग के उपर मैं पूरी की पूरी टाइपिंग एक वीडियो में नहीं बताऊँगा आपको क्योंकि ये वीडियो काफी बड़ी हो सकती है और शायद आपको समझ भी ना आए एकदम से तो मैं सोच रहा हूं कि इस वीडियो को काफी पार्स में डिवाइट कर दूँ ताकि आपको वो सारी की सारी चीज़ें इजली पिक हो सकें और आप इजली इन चीज़ें को समझ सको और सीख सको तो आगे बढ़ते हैं एक और टाइप के साथ मुझे क्या करना है मान लो आपने काफिस सारी वेब साइट में देखा हुआ प पर वाली हैं तो आप यह पासवर्ड देख रहे हो अब मैं इसमें एक प्लेस होल्डर लगा देता हूं प्लेस होल्डर में लिख देता हूं एंटर था पासवर्ड तो कुछ इस तरह से दिखेगा और जब मैं इसमें एंटर करता हूं कुछ तो वह इस तरह से रवर करेगा तो यह था पासवर्ड टाइप और इसके इलावा हमारे पास एक हो टाइप है इंपुट की टाइप है हमारे पास वो है हिडन अब फ्रेंड्स यह हिडन है तो हिडन का मतलब तो होता है वो ही जो दिखता नहीं है तो सेम यही चीज़ है यह एक जिस्ट कर रहा है बट यह हमें दिख नहीं रहा तो इसका यूज क्या है इन फ्यूचर में वो मैं आपको बताऊंगा आने वाली वीडियो में यह हम यूज करते हैं किसी लॉजिक के लिए किसी प्रोग्रामिक लॉजिक के लिए तो उसके सिस में इसका यूज हो आपको बस इसकी टाइपिंग याद रखनी है कि हमारे पास एक इनपुट टाइप है टैक्स एक है हमारे पास पासवर्ट एक है हमारे पास हीडन अब इसके इलावा एक और मेरे पास टाइप है इनपुट की मान लो आपको अपनी प्रोफाइल पिक्चर अप्लोड करनी है एक फॉर्म में वह आप कैसी ऑप्शन दना होगे उसके लिए तो आपने इस तरह की ऑप्शन जरूर देखी होगी ओनलाइन टाइप है फाइल ठीक है तो वह कुछ इस तरह से फाइल अप्लोड कर सकते हैं फ्र इनपुट टाइफ है मान लो आपको इस फॉर्म का में बटन मिलाना है एक समिट बटन जो इस फॉर्म को समिट का सकी उसके लिए आप लिखेंगे इनपुट टाइप सब्मिट और वैल्यू में लिखेंगे उस बटन का नेम लाइक आपने लिख दिया सेव और जब उसको स तरीके दिखेगा इसके बाद आपको एक और बटन बनाना है रिसेट ये कैंसल का तो सम्मिट की जगा आप लिखतेंगे बटन तो वो बटन इस तरीके से देख जाएगा अब ये फॉर्म कुछ साई से नहीं डिस्प्ले हो रहा तो अगर हम इसकी थोड़ी सी अच्छी सी से बना दें तो उसके लिए हम लिख लेते हैं फील सेट ठीक है ये फील सेट हम लोज भी कर देते हैं क्योंकि जो टैक ऐसे पेरेंट डाई उसर हो रहा है वहीं क्लोज होगा जहां पर उसकी चाइल्ड खतम हो रहें तो यह हमारे पास एक फील सेट बन गया है पर लिख देता हूं लाइक यह है अपकाउंट डेटेल तो यह इस तरीके से दिखेगा अब यह स्टाइलिंग तो होगी हमारी बट्ट फोम अभी भी वैसा क्या वैसा है तो उसके लिए हम लिख देते हैं एक पी टैक यान की पैराग्राफ टैक लिखते हैं और फर्स्ट टाइप है उसे कर देते हैं जो फर्स्ट पैराग्राफ को तो वाक्य की सारी चीजियां की नीचे और इसके साथ एक लेवल टैक यूज़ करते हैं जो बताएगा यह फील्ड का क्या काम है तो जैसा कि यह बता रहा है नेम है इसको मैं हटा जिता हूं इने टूट को यह ने पासवर्ड इसका भी लेबल सेट कर देता हूं पासवर्ड पश्वड फासवर्ड सेट हो गेया हमारा ठीक हे फ्रेंड़्स तो आब हमारे पास है अ फीडन को तो एदन यह तो इसका थो नहीं है लेवर्स एक हट करते हैं उसesque लिख देते हैं प्रोफ फाइल पिक्चर, ठीक है फ्रेंड्स, यहां पर पिक्टैक यहने की पेराग्राफ टैक पंद, और यह हमारे दोनों बटन, तो यह उल्रेटी क्लोज ही है, तो यह फॉर्म कुछ इस तरह किसे दिख रहा है, थोड़ा सा बैटर है, ठीक है फ्रेंड्स, तो यह फॉर्म बन गिया, और अब हमने सीखी, हमारे पास जो टैग है, वो एक है, इंपूट, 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 तो सेम इनपूट है, टाइपिंग बिल तो बनाना है text box name लिख सकते हो city का name लिख सकते हो state का name लिख सकते हो किसी भी type का आपके पास single line अगर आपने input लेनी है user से तो आप use करेगो input text box अगर आपने password बनाना है तो password के लिए आपको use करने पड़ेगी password type input e стала local हो सकती है or image हो सकती है video कि सी भी तरह की फाइल तो आपको यूज करने फाइल अगर आपने वेलीू नहीं लोजिकली रखनी है तो आप करेंगे ूजे धिरण अगर आपको बटन बनाना है सम्मिट का तो आप टाइप करेंगे टाइप सम्मिट और आपको सिंपल बटन बनाना है कि उसके क्लिक पे आप कुछ ना करें सम्मिट के प्लिक पे तो form सम्मिट हो रहा है यह रिलोड हो रहा है आप देख रहें तो आपको रिसेट के खिस में यूज करना है बटन तो फ्रेंड्स ये हमारे फॉर्म के एलिमेंट्स की बेसिक इनपुट टाइपस हैं जो की मैंने कवर करती हैं इसके इलावा दो टाइपस और हैं इनपुट्स की वह भी मैं बताऊंगा ठीक है फ्रेंड्स और बाकी की और जो एडवांस अगर हमें स्टेमल फाइब की बात करें और भी एडवांस इनपुट्ट टाइपस काफी सारी हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो या जो की फर्दर वीडियो हैं उनमें कवर करूंगा तो ये हमारी एक दो तिन चार पांच छे छे इनपुट्ट टाइपस हो गई हैं इसके इलावा दो इनपुट्ट टाइपस मैं और बता रहा हूं आपको वो आप कभ यूज करोगे तो बदता हूं मान लो आपके पास काफी सारी जॉइस हैं जैसे अगर आप बात करें होबी की तो होबी की बात करते हैं तो लेवलिंग जो हम करेंगी होबीज अब आपकी होबीज कौन कौन सी है मान लो आपकी होबीज है इंटरनेट आपकी होबीज है म्योजिक आपकी होजिक है प्लेइंग ठीक है अब इन होबीज को हमने चूज करने हैं तो वो कैंसे करेंगे इन होबीज को चूज करने के लिए कि हमारे पास जो इनपुट टाइप होती है वो होती है इनपुट टाइप में हम लिख देते हैं जेक बॉक्स तो ये फ्रेंट्स हमारी ये हब्बी बन गी सौरी वो शहर डिलीट हो गया बट कोई बात नहीं इंटर्न गे लिखते थे यहां पर इंटर्न माड के ये म्यूजिक के लिए हो गया और एक और बनाते हैं प्लेंग के लिए तो ये हमारे पास तीन चेक बॉक्स होगें फ्रेंट्स ठीक है तो आपके पास च्वाइस वाली जो आप्शन है आप ऐसे बिनाओंगे आपके पास काफी सारी च्वाइस वाली जब भी कोई केस आएगा फॉर्म में ऐसे बिनानेगा तो आप इस तरह बना सकते हो अब इंट्रनेट को लेवल ठीक है तो ये लेवल तो बन गया अब अभी ये क्लिक नहीं हो रहा तो ये क्लिक कैसे होगा इसके लिए मुझे इस टेक्स बॉक्स को देना पड़ेगा नेम जैसे मैं ऐसे देखता हूं इंट्रनेट और यहां पर मुझे मेंशन करना पड़ेगा जैसे मैं इसे पोर मेंशन किया तो ये पोर इसके इडिक के साथ मैप हो गया है जब भी मैं इस पर क्लिक करूंगा इंट्रनेट पर यहां से भी चेक्ट चेक्ट होगा और यहां से भी चेक्ट अंचेक्ट होगा तो इस तरीके से आप इन सभी के लिए भी कर सकते हैं इसके साथ बान लो आपको यह म्यूजिक वाला चेक्ट बॉक्स बाइडिफॉल्ट चेक्ट करना है तो उसके लिए आपके पास एक अडिशनल एट्रिबूट है चेक्ट जब भी आप इससे लगाएंगे तो यह बाइडिफॉल्ट चेक्ट होके आएगा इसी तरह डिसेवर्ड रीड उनली यह देखो डिसेबल हो गया है च जाएगा टाइटल यूज हो जाएगा टाइप तो कंपल सरी है नेम और इडी सें यह सारे के सारे सभी इंपूट में यूज हो जाएंगे तो यह तो था आपकी च्वाइज के लिए अगर आपको कोई केस ऐसा आता है कि कंडिशन एक है कि जैसे मान लो आपके पास आ जाता है पूछा जाए और आपके पास सिर्फ च्वाइस है यह सर नो वाली मतलब आपको यह और नो बोलना ही पड़ेगा तो उस केस में आप क्या करोगे तो उस केस में आपके पास यह और नो दो चीज़े हैं तो अब इस नो को मार्क कैसे करेंगे वह ऐसे करेंगे इसमें भी हमारे पास सेम टैग है इंपुट टाइप थोड़ी सी चेंज हो जाएगी टाइप में हम यूज करेंगे रेडियो बटन भी बोलते हैं से तो यह एक रेडियो बटन यह बना द दिया अब दो रेडियो बटन हो गए अब दोनों ही सेलेक्ट हो गए और जबकि हमें करना एक है तो कैसे होगा उसके लिए हमें यूज करने को पड़ेगा फ्रेंड्स जो नेम है एक नेम रखना पड़ेगा लाइक मैंसे लिग देता हूं और यही मैंशन जो नेम है मुझ यूज होगा और नेम के लिए बता दू फ्रेंड्स जब भी आप कोई फॉर्म डिजाइन करेंगे जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं कि फॉर्म बनाया है मैंने फॉर्म के अंदर फॉर्म टैक कभी भी यूज नहीं होगा एक फॉर्म के अंदर मुल्टिफल फॉर्म ट इस फॉर्म के एक्शन में नहीं मिलेंगे तो अगर आपको वह वह वैल्यू सेम फॉर्म समिट पर चाहिए तो वह सारी के सारी अलिमेंट्स आपको इसी फॉर्म के अंदर लिखने पड़ेंगे तब ही वह आप कर सकते हो एक और चीज फ्रेंट्स एडेंटिफायर जो आई नहीं हो ना चीज़े है कि अगरह आप इस का नेम का ऊचिछो फूल नेम और उपर भी हमारे पास एक फूल नेम अल्रेडी है तो यह नहीं चेलेगा फ्रेंड्स यह जब फॉर्म सम्मिट होगा तो आपको एड़ टाइम एक ही वेल्यू गेट हुएगी सर्वर पे तो इसलिए इस चीज का भी ध्यान रखो सिरफ यह जो सेम नेम हो सकता है वो भी एक बार मालो गर मुझे दूसरा एक कंडीशन या दूसरा सेट बनाना है इस रेडियो बटन का उस केस में यह जो टी है इसका नाम भी चींज करना पड़ेगा यह उनवन यह मतर्यूसरा अपन गया दूसरी कंडीशन बन गी ठीक है आपको ये दो नेम सेम रखने पड़ेंगे रेडियो बटन की केस में बोल रहा हूं बस चेक पॉस की केस में भी आप नेम सेम रख सकते हैं बट उसे आपको एरे बनाना पड़ेगा मतलब कि आप इसको ऐसे नहीं रखेंगे टेस्ट आपको करना क्या पड़ेगा ऐसे कुछ बिनाना पड़ेगा एक check box का नींडे एसे तो दूसरे check box का नीं बैसे इसे check box का नीं बैसे ताकि जब यह सम्मिट हो तो यह अजिए array जाए array के लिए अगर आपको पता है तो ठीक है नहीं तो आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एरे क्या होता है ठीक है फ्रेंड्स तो ये हमारी जो बेसिक इंपुट्स से जो जितनी है हमारी टाइक बनी अल्मूस्स सारा फॉर्म ही हमारा कंप्लीट हो गया इसमें जो एक दो चीज पैंडिंग है वो अलग टैक्स से यूज होती ह है तो वह भी मैं आपको करवा देता हूं यह बनाता हूं मालों आपको यही इंपुट टाइप है मल्टी लाइन में लिखना है कुछ जैसे अपने पैराग्राफ कुछ अपनी टू दिनी है किसी को कुछ अपने बारे में लिखना है या किसी से मैसेज की इंपुट लेनी है तो उसके लिए आप जो डैग यूज़ करोगे वो है टेक्स्ट एरिया इस टेक्स्ट एरिया में भी जो एट्रिब्यूट यूज़ होंगे आईडी नेम मैक्स लेंथ वैल्ल्यू और जो डिसेबल रीड उनली वो सारे के सारे एट्रिब्यूट सेम है फ्रेंट्स दो इसमें इसके के लावा होर कोई नहीं है इसके लावा हमारे पास एक और जो है फ्रेंट्स वह भी काफी जगा यूज होता होगा आपने देखा होगा जैसे आप city country का select करने का box या select box आपने देखा होगा तो वह बनता है इस tag से select tag से और यह select tag में अंदर हमारे पास है आप्शन मान लो हमारे पास है टेस्ट फिर हमारे पास है आप्शन सोरी अप्शन तो यह कुछ इस तरीक इसे दिखता है फिरेंट सो कभी भी आपको अगर कुछ सेलेक्ट करवाना हो कभी भी आपको कोई select box बना वना हो तो वह हिस टाक की हelp से बनेगा फ्रेंट सो जैसा हमारे पास checkbox में चीको है तो उसी परकार हमारे पास लेडियो बटन में भी चीछ प्रॉपर्टी एट्र भी और जो की आउय्टॉल करता है और वो convert होके बन जाता है select box के अंदर option के अंदर selected तो जो value आपको by default select करवानी है वो select रहती है friends तो वो इस attribute की वज़े से रहती है यह देखो by default select आ रही है तो इस attribute में भी friends name id title place order तो इसमें चलता नहीं है तो यह सारे के सारे attributes सेम है जो only change होती है value value इस सारे attributes में उन्ही attributes पे sorry tag पे लगती है जो कि select box के case में change हो जाती है और वो चले जाती है option के पास तो आपको जो value है वो यहाँ set करने पड़ेगी क्योंकि यह individual अलग-अलग option है तो वो value कुछ इस तरीके से place होती है ठीक है friends तो इसके इलावा हमारे पास एक और चीज़ है अगर आपको एक ही time में multiple selection करवानी है तो उसके लिए आप क्या use करेंगे friends मान लो मेरे पास यहाँ पे काफी सारे options हैं four options हैं इसमें अब मुझे multiple अभी मैं इसमें तो only एक time में सरफ में ही की select कर पर रहा हूं option बट मुझे चाहिए कि मैं select one और यह select one को choose कर सकते हो कैंसा करूंगा उसके लिए मेरे पास एक है multiple attribute select के case में जिसमें मुझे select box मेरा multi select बन जाएगा और मैं सारे की सारी control एसे मैं सारी selection कर सकता हूं या मैं फिर एक दवा के control दवा के क्लिक करके जितनी भी चाहिए मैं selection कर सकता हूं तो यह multiple type select box हो गया friends और single type select box हो गया तो almost हमारा पूरे का पूरा जो input type है जो basic form जिससे बनता है डिजाइन होता है वो सारे की सारी वो मैंने इसमें cover कर दी हैं friends और इसका जो यूर है वो भी मैं आपको दे दूंगा description box में तो आपको यह read करना है आपको यह practice करनी है यही आपकी assignment है और आप जल्दी सा जल्दी assignment बनाके मुझे भेजिए जो भी लोग offline HTML सीख रहे हैं प्लीज अपना code share करें me at the rate ravindranegi.com पे मुझे mail करें और इसके इलावा आप GitHub Hub पे भी submit कर सकते हैं अपना code अगर GitHub आपको चलाना नहीं आता फ्रेंड्स तो उसके लिए मैं वीडियो बहुत जल्दी बनाने वाला हूं और आपके साथ शेयर करने वाला हूं तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स मिलते हैं आपको next वीडियो में और उसमें बताऊंगा में inputs की और भी सारी टाइप्स एडवांस टाइप्स जो के HTML 5 में यूज हो रही हैं तो आज के लिए इतना ही thank you so much जैन कि अवाव से अवाव से घड़ियो में फुर एगा से लिड़ियो में आपके साथ SHरी आपके से लिए घड़े आपके साथ